Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे मेफेनेमिक एसिड मेडिसिन के बारे में। तो हम सीखेंगे ये मेडिसिन के बेसिक USE के बारे में, सीखेंगे उसका DAILY DOSE क्या होता है, जानेंगे अलग-अलग उसके साइड इफेक्ट और WARNINGS एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस के बारे में। तो मेफेनेमिक एसिड के बारे में डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में। The expert lecture by Amar sir, Assistant Professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, इसलिए एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and VIDEO LECTURE, साथों साथ disease and medicine related course PharmaRocks के ऐप ऊपर। तब आप सीख पाएंगे अलग-अलग मेडिसिन के बेसिक USE के बारे में और एक्सेस करिए उनके पीडीएफ एंड पीपीटीज PHARMAROCKS के ऐप पर, वो भी काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में। तो सीखिए अलग-अलग मेडिसिन के बेसिक USE के बारे में, जाने उनके डोज क्या होते हैं, SIDE EFFECTS क्या रहती है और वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशन। तो ये कोर्स आपको मिलेगा एक साल तक और वो भी काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में। तो ज़रूर से डाउनलोड करिए ऐप PHARMAROCKS। Android एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, APPLE iPhone ऐप है ऐप स्टोर पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब सीखते हैं मेफेनेमिक एसिड के बारे में। तो ये जो है वो ऐसे क्लास का मेडिकेशन हम कह सकते हैं कि जो non steroidal anti inflammatory drug है और ये anthranilic acid derivative क्लास का non steroidal anti inflammatory drug है। और ये जो मेडिकेशन स्पेशली उसकी analgesic एक्टिविटी के कारण कि उसके पास जो है वो analgesic एक्टिविटी है और एनाल्जेसिक्स के बारे में हमें पता है कि ये ऐसे मेडिकेशन होते हैं कि जो पेन कम करते हैं, पेन रिलीवर्स का काम करते, तो मेफेनेमिक एसिड जो है वो USE होता है माइल्ड से मॉडरेट पेन को ट्रीट करने के लिए कि इसके पास जो analgesic एक्टिविटी है। और इसके जो टैबलेट्स या फिर उसके जो कैप्सूल्स है वो कॉम्बिनेशन में होते हैं कई बार कि जो दूसरे NSAIDS क्लास के जो मेडिकेशन है उनके साथ उसके कॉम्बिनेशन होंगे, या फिर जो एंटीस्पाज्मोडिक मेडिकेशन होते हैं कि जैसे कि आप यहाँ पे देखो कि ये Meftal spas करके जो उसका एक ब्रांड नेम है कि जिसके अंदर मेफेनेमिक एसिड है और साथ में डाइसाइक्लोमिन हाइड्रोक्लोराइड जो है वो कॉम्बिनेशन में है। तो यहाँ पे आप देखो कि एंटीस्पाज्मोडिक के तौर पे उसके अंदर प्रेजेंट है ये डाइसाइक्लोमिन हाइड्रोक्लोराइड और साथ ही मेफेनेमिक एसिड जो है वो प्रेजेंट है as a non steroidal anti inflammatory drug. तो ये मेडिकेशन जो है वो NSAID के साथ भी कॉम्बिनेशन में होती है और या फिर एंटीस्पाज्मोडिक के साथ कॉम्बिनेशन में मिल जाती है। अब समझते हैं उसके वर्किंग एंड मैकेनिज्म की ये मेडिकेशन किस तरह से अपना काम करती है। तो मेफेनेमिक एसिड क्या करती है, जो कॉक्स एंजाइम्स होते हैं, साइक्लोऑक्सीजनेस जिसको कहा जाता है, तो कॉक्स एंजाइम्स को जो है वो इनहिबिट करता है कि जिसके कारण आगे जाके वो इनहिबिट करता है ये प्रोस्टाग्लैंडिन्स का सिंथेसिस। अब देखो प्रोस्टाग्लैंडिन का मेन फंक्शन क्या होता है बॉडी के अंदर कि जब ये तो जो प्रोस्टाग्लैंडिन्स जो है वो मेडिएटर बनते हैं पेन के लिए कि जब आपको पेन वगैरह होता है तो उसके लिए जब प्रोस्टाग्लैंडिन बनता है तो वो एक रीज़न बनता है। साथ ही साथ जो सूजन होती है, फीवर वगैरह होता है, तो सभी के लिए एक रीज़न बनता है ये प्रोस्टाग्लैंडिन। और प्रोस्टाग्लैंडिन के प्रोडक्शन के लिए इन्वॉल्व होता है ये कॉक्स एंजाइम्स का इन्वॉल्वमेंट। तो ये मेडिकेशन क्या करती है मेफेनेमिक एसिड की ब्लॉक कर देती है इफेक्ट जो नेचुरल सब्सटेंसेस है कॉक्स उनकी, और जिसके कारण आगे जाके समझो कि कॉक्स इनहिबिट हो जाता है तो प्रोस्टाग्लैंडिन का सिंथेसिस नहीं होगा, और प्रोस्टाग्लैंडिन नहीं बनेगा तो ऑटोमेटिकली जो रीज़न था पेन और सूजन का वो कम हो जाएगा, और ये रीज़न को ही हम ख़त्म कर देंगे तो आगे जाके उसके कारण होने वाले पेन, सूजन वगैरह जो है वो कम हो जाती है। तो कॉक्स की एक्टिविटी इनहिबिट हो जाएगी कि जिससे ये प्रोस्टाग्लैंडिन नहीं बनेगा, और प्रोस्टाग्लैंडिन नहीं होगा तो पेन के मेडिएटर्स और सूजन के मेडिएटर्स कम होने के कारण ये मेडिकेशन जो है वो पेन रिलीवर्स के तौर पे काम करती है और माइल्ड एंटी इन्फ्लेमेटरी के तौर पे ये काम करता है। मेफेनेमिक एसिड के स्टैंडर्ड डोज के बारे में समझे तो उसका जो स्टैंडर्ड डोज है वो है 250 से लेकर 500 मिलीग्राम थ्री टाइम्स ए डे। खास समझिए कि मिनिमम डोज जब कोई पर्सन USE करता है तो वो रहेगा उसके लिए 250 मिलीग्राम, और वो भी टीडीएस मतलब कि दिन में तीन बार। और उसी तरह से समझो कि मैक्सिमम डोज में आपको USE करना है तो वो डोज हो जाएगा उसका 500 मिलीग्राम, और वो भी टीडीएस मतलब कि दिन में तीन बार जो है वो आपको लेना है। और ख़ास एक ध्यान ये रखना है कि हर आठ घंटे पे आपको ये डोज उसका लेना है और मैक्सिमम पंद्रह मिलीग्राम से ज़्यादा जो है उसका डोज नहीं होना चाहिए। तो फिर से मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ, अच्छे से समझिए कि समझो कि आप टैबलेट ले रहे हैं 500 मिलीग्राम का, तो 500 मिलीग्राम दिन में तीन बार लेते हैं तो टोटल हो गया आपका ये 1500 मिलीग्राम का ये डोज। और ये डोज आप लेंगे हर आठ घंटे पे, तो आठ घंटे के टाइम इंटरवल पे आप मेडिकेशन लेते हैं तो प्रॉपर 24 आवर्स के अंदर आपकी बॉडी के अंदर जाएगी 1500 मिलीग्राम जितनी मेडिसिन। तो वो हो जाएगा उसका मैक्सिमम कि मैक्सिमम 1500 मिलीग्राम जितना पर डे वो आप ले सकते हैं। अगर इससे भी ज़्यादा USE करते हैं तो वो फिर कहा जाएगा हाई डोज। तो हाई डोज तब बनेगा कि जब 1500 या फिर उससे भी ज़्यादा तक लेते कि समझो कि आप 2000 मिलीग्राम जितना लेते हैं, 3000 मिलीग्राम जितना पर डे लेते हैं, तो वो हो जाएगा आपके लिए काफ़ी हाई डोज। तो ये खास समझना ज़रूरी है। अब समझते हैं उसके इंडिकेशंस एंड USE के कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशन में मेफेनेमिक एसिड USE किया जाता है। तो ये USE किया जाता है to treat pain and inflammation. Inflammation मतलब कि सूजन होना, तो ये मेडिकेशन सूजन कम करेगी। पेन मतलब कि जो दर्द वगैरह होता है वो कम करेगा।
जब आपको जॉइंट पेन रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, और जॉइंट पेन रिलेटेड प्रॉब्लम्स मतलब कि जो आर्थराइटिस की कंडीशन होती है, ऑस्टियो आर्थराइटिस की जो कंडीशन होती है, या फिर रूमेटॉइड आर्थराइटिस की। यहाँ पे आप देखो कि जो हमारे बॉडी के ये अलग अलग जॉइंट्स होते हैं, तो वहाँ पे समझो कि आपको काफ़ी पेन हो रहा है, वहाँ पे सूजन है, तो उस वक्त दूसरे समझो कि NSAIDS से ठीक नहीं हो रहा, तो उस वक्त पेशेंट को मेफेनेमिक एसिड के टैबलेट्स जो है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। फिर जो पोस्ट ऑपरेटिव पेन होता है, मतलब कि आपके ऊपर कोई सर्जरी हुई है, कोई ऑपरेशन हुआ है, कोई ट्रीटमेंट ऐसी हुई है और उसके बाद आपको पेन हो रहा है काफ़ी, तो वो दर्द को कम करने के लिए भी ये मेडिकेशन USE की जाती है। कि समझो कि आपका दांत की सर्जरी हुई है और दांत निकाला गया है या फिर उसके ऊपर कोई सर्जरी की गई और उसके बाद आपको दर्द वगैरह हो रहा है, तो वो दर्द को कम करने के लिए भी ये मेडिकेशन USE की जाएगी। या फिर कोई भी ऐसी सर्जरी हुई, ऑपरेशन और उसके बाद होने वाले पेन को कम करने के लिए ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब की जाती है। फिर जो मसल्स के पेन होते हैं और जो बैक पेन होता है, तो उसमें भी ये मेडिकेशन जो वो यूज़फुल होती है कि जो एक्यूट पेन होते हैं, कि कई बार हमें मसल्स के अंदर पेन होता है, मसल क्रैम्प्स जैसा फील होता है और उसके कारण काफ़ी दर्द महसूस होते हैं और बैक पेन भी होता है, तो उसमें भी ये यूज़फुल है। टूथ एक मतलब कि जो पेन होता है टूथ टीथ के अंदर, कि जो दांतों का दर्द हम कहते हैं कि दांतों के अंदर जब दर्द होता है तो उस वक्त भी ये मेडिकेशन पेन किलर का काम करेगी। और जो हम देखते हैं कि डाइसाइक्लोमिन के साथ उसका जो कॉम्बिनेशन खासकर बनता है कि जो Meftal spas है, तो वो पेन जब आपको होता है पीरियड्स के दौरान या फिर जो मेंस्ट्रुअल पेन हम कहते हैं, तो उसके इलाज में USE की जाती है। और मेनोरेजिया के इलाज में भी ये मेडिकेशन जो है वो USE की जाती है कि कई बार ट्रेनेक्सेमिक एसिड के साथ कॉम्बिनेशन में ये मेफेनेमिक एसिड होता है, तो ये अलग अलग मेडिकल कंडीशंस के अंदर मेफेनेमिक एसिड जो है वो USE किया जाता है। अब समझते हैं उसके SIDE EFFECTS के बारे में। तो कुछ लोगों को उसके कारण जो है वो डायरिया जैसा फील होता है या फिर कुछ केसेस में कॉन्स्टिपेशन मतलब कि कब्ज जैसा हो सकता है, दस्त हो सकते हैं। तो ये और में रहता है कि कुछ लोगों को डायरिया हो सकता है, दस्त हो सकते हैं, कुछ लोगों को कॉन्स्टिपेशन मतलब कि कब्ज जैसा फील कर सकते हैं वो लोग। दूसरा जो है वो गैस, गैस जैसा फील होना या फिर जो ब्लोटिंग जैसा फील होता है कि स्टमक के अंदर पेट में अनकंफर्टेबल जैसा फील होता है कि कई बार गैस जैसा कंडीशन प्रोड्यूस होता है, एसिडिटी फील होती है और जिस वक्त आप जो कंडीशन फील करते हैं तो ऐसा हो सकता है अगर आप ये मेडिकेशन को काफ़ी हाई डोज में लंबे समय तक USE करते हैं, किस लोगों को सर दर्द जैसा भी फील होता है।
फिर डिजीनेस वगैरह जैसा फील होना। और दूसरे साइड इफ़ेक्ट देखें तो कुछ लोग जो वो ये मेडिकेशन लेने के बाद काफ़ी नर्वस जैसा फील करते हैं, नर्वसनेस जैसा फील होना, या फिर जो है वो रिंगिंग इन द ईयर्स, मतलब कि कान में जैसे कोई घंटी बजती हो ऐसा जो है वो आपको फील है कि आसपास भले कोई ऐसा आवाज़ ना हो रहा हो फिर भी आप ऐसा महसूस करें कि आपके कान के अंदर कोई बेल बज रही है या फिर कोई रिंग बज रही है, ऐसा आपको फील करें कर सकते हैं। तो ये सब SIDE EFFECTS डेवलप होते हैं मेफेनेमिक एसिड के कारण। अब उसके वार्निंग समझना खास ज़रूरी है कि ये मेडिकेशन जो है वो हर किसी को देने की ज़रूरत नहीं रहती, बिकॉज उसके कुछ ऐसे साइड इफ़ेक्ट है और एज वेल एज उसके कुछ ऐसे वार्निंग है कि जिससे उसका USE कई बार लिमिटेड हो जाता है। जैसे कि मेफेनेमिक एसिड जो है वो क्या कर सकता है, अल्सर कर सकता है या फिर ब्लीडिंग कर सकता है कि जब आपके स्टमक के अंदर इस तरह से ऑलरेडी समझो कि अल्सर है तो ये अल्सर में से वो कराएगा, ब्लीडिंग करवाएगा, मतलब कि वहाँ से खून आना जो है वो चालू हो जाएगा, ब्लीडिंग चालू होगी वहाँ के जो अल्सर में से। उसी तरह से समझो कि स्टमक की तरह ही आपके इंटेस्टाइन्स के अंदर भी इस तरह के कोई अल्सर्स डेवलप हुए तो वहाँ से भी वो ब्लीडिंग करवा सकता है। और अगर आपका हेल्दी इस टाइप का स्टमक है तो वहाँ पे आगे जाके वो अल्सर भी फॉर्म करवा सकता है कि चाहे वो डिओडिनल अल्सर भी हो सकता है या फिर स्टमक अल्सर या फिर जो हम पेप्टिक अल्सर की कंडीशन कहते हैं वो प्रोड्यूस हो सकते हैं कि अगर आप मेफेनेमिक एसिड को लॉन्ग टाइम तक USE करते हैं एज वेल एज उसको हाई डोज के अंदर USE करते हैं और प्रॉपर प्रिकॉशंस वगैरह नहीं रखते हैं। और ये जो है वो किसी भी समय डेवलप हो सकती है आपके ट्रीटमेंट के दौरान, और अगर कई बार कंडीशन इतनी भी ख़राब हो जाती है कि उसके कारण जो है वो पेशेंट की जो है जान भी जा सकती है। तो ख़ास अच्छे से ध्यान रखिए, प्रॉपर पेशेंट काउंसलिंग होना चाहिए कि अगर किसी को ऑलरेडी स्टमक अल्सर का प्रॉब्लम है, पेट के अंदर अल्सर है, तो कभी भी उसको ये मेडिकेशन नहीं देनी चाहिए एंड कभी भी आप उसको हायर डोज के अंदर USE ना करें। आगे समझो उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन से किन लोगों को मेफेनेमिक एसिड USE नहीं करनी है। तो सबसे पहले कि अगर आपको रिस्क है ब्लीडिंग होने का, क्लोटिंग डिसऑर्डर्स रिलेटेड आपकी बॉडी के अंदर कोई प्रॉब्लम है, और क्लोटिंग डिसऑर्डर्स वाले जो पेशेंट होते हैं कि ब्लड क्लोटिंग फैक्टर की डेफिशिएंसी होती है, ब्लड का क्लोटिंग अच्छे से नहीं हो पाता और उसके कारण वो बीमारी के कारण आपको जो है वो बहुत सारी ब्लीडिंग हो रही है बॉडी के अंदर, तो उन लोगों को ये मेडिकेशन नहीं देनी चाहिए। फिर अगर आपको रिस्क है ब्लीडिंग का तो भी आप उसको USE ना करें।
फिर आपका ब्लड प्रेशर काफ़ी हाई रहता है कि ऐसे कुछ लोग होते हैं कि जिनका ब्लड प्रेशर ऑलवेज हाई रहता है, तो प्रॉपर एक बार जो है वो पेशेंट काउंसलिंग और डायग्नोसिस के बाद ही ये मेडिकेशन को USE करनी चाहिए। फिर जो हार्ट अटैक के पेशेंट होते हैं, क्रोनिक हार्ट फेलियर के जो पेशेंट होते हैं, उनके लिए भी ये मेडिकेशन जो है वो कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के लिस्ट में कि वो लोग भी उसको USE ना करें। मतलब कि जिनको हार्ट रिलेटेड बीमारी है और हार्ट रिलेटेड बीमारी इसके अंदर जो हार्ट फेलियर के पेशेंट बनते हैं या फिर ऑलरेडी जिनको हार्ट अटैक आया हुआ है तो वो भी USE ना करें। और ऐसे लोग कि जिनके बॉडी के अंदर उनका जो ब्लड प्रेशर है वो रहता है हाई रहता है, तो भी ये मेडिकेशन को USE नहीं करनी है। फिर कई बार जो एबनॉर्मल ब्लीडिंग होती है ब्रेन के अंदर, और जिसके कारण क्या हो जाता है कि ब्रेन के जो टिश्यूज़ होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं, कि जिसको हम हेमरेजिक स्ट्रोक कहते हैं। तो अगर ऐसे कोई कंडीशन है तो ये मेडिकेशन को USE नहीं करनी चाहिए। और ये प्रॉब्लम भी हो सकता है कि अगर आप ये मेडिकेशन को USE करते तो ये एक रिस्क बनता है। तो अगर ऐसे रिस्क है आपकी बॉडी के अंदर ऑलरेडी, तो कभी भी मेफेनेमिक एसिड को USE ना करें और ज़रूर से पेशेंट काउंसलिंग जो है वो होना चाहिए। एंड ब्लड क्लोट है आपकी बॉडी के अंदर तो भी उसको USE ना करें। कि जैसे समझो कि uh, इस टाइप का कोई ब्रेन के अंदर ब्लीडिंग हुआ है और वहाँ के टिश्यू डैमेज है और वहाँ पे ब्लड क्लोट हो चुका है, तो ऐसे लोगों को कभी भी ये मेडिकेशन नहीं देनी चाहिए। और अगर आपको अल्सर हुआ है बहुत सारे स्टमक एसिड के कारण कि आपकी बॉडी के अंदर एक्सेसिव एसिड जो है वो प्रोड्यूस होता रहता था और एक्सेसिव एसिड के कारण जो है वो वहाँ पे फॉर्म हो चुका था अल्सर, और अल्सर ऑलरेडी फॉर्म हो चुका है तो और वहाँ से अल्सर में से कई बार जो है वो ब्लीडिंग भी होती है, तो ऐसे लोगों को मेफेनेमिक एसिड जो है वो USE नहीं करनी चाहिए। तो ये था हमारा स्पेशल लेक्चर मेफेनेमिक एसिड के बारे में, कि जिसके अंदर हमने सीखा ये मेडिकेशन के प्रॉपर बेसिक USE के बारे में सीखे, उसके डोज, SIDE EFFECTS भी मैंने आपको समझाई, वार्निंग। तो उसी तरह से बहुत सारे अलग अलग मेडिसिन के बेसिक USE के बारे में सीखे और वो भी अफोर्डेबल प्राइस में एक साल तक। तो दवाइयों से जुड़ी सभी जानकारियों को अच्छे से पाने के लिए डाउनलोड करिए ऐप PHARMAROCKS की जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, APPLE iPhone ऐप है ऐप स्टोर पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी और काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में आपको ये कोर्सेस मिलेंगे एक साल तक। तो study material, test series and video lecture के लिए डाउनलोड करें PHARMAROCKS या फिर ये नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। वो हमारा व्हाट्सएप HELPLINE है 9016312020। Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो good luck and all the best.